नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निकंज पारेख और आप देख रहे हैं आपका चैनल Interior Dost. आपने अगर इस वीडियो से पहले के दो वीडियो जो सीरीज में हमने Flooring के ऊपर Flooring वाले वीडियो बनाए हैं, वो अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो जरूर देखिएगा। एक है टॉप लेयर टाइल, मतलब ऊपर ही ऊपर आप नई टाइल लगाना चाह रहे हैं। दूसरा वीडियो है ऊपर ही ऊपर अगर आप पत्थर लगाना चाह रहे हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे Vinyl Flooring के बारे में। Vinyl Flooring क्या है, आदमी आएगा आपकी एग्जिस्टिंग फ्लोर पे तुरंत चिपका के चला जाएगा और आपको लग रहा है कि ये सही नहीं है तो आप उसको उतार भी सकते हैं। दिक्कत ये आती है Vinyl Flooring में कि वो एडेसिव के मार्क्स नीचे जो बेस फ्लोर है उस पर आ जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपको Vinyl Flooring सिरेमिक टाइल पे लगाना हो, आपने सिरेमिक टाइल लगाई है, सिरेमिक टाइल मतलब दो ऐसी टाइल जिसमें दो टाइल के बीच में वी ग्रूव होता है, डिप्रेशन हो, ऐसी टाइल के ऊपर अगर आप Vinyl Flooring लगाते हैं तो उसमें आपको क्या दिक्कत आएगी कि एक तो जो जॉइंट्स है वो Vinyl Flooring के ऊपर धीरे-धीरे दिखने लग जाएंगे, उसको आप कोई नहीं रोक सकता। सेम प्रॉब्लम विट्रीफाइड टाइल पे भी, अगर आपने विट्रीफाइड टाइल पे भी अगर आपने Vinyl Flooring लगाई है तो जो विट्रीफाइड टाइल की जो जॉइंट्स होती है उसके इंप्रेशन धीरे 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 Vinyl Flooring में आ जाते हैं, क्योंकि Vinyl Flooring just like a skin है, जैसे अपनी चमड़ी होती है तो नीचे जैसे नस है या हड्डियां हैं उसको जैसे ऊपर दिखती है, वैसे Vinyl Flooring के भी ऊपर दिखेगी। अब आप पूछ सकते हैं भाई इसमें इसका कोई सॉल्यूशन है क्या? तो रिसेंटली मैंने एक स्टोरी डाली थी यूट्यूब में, आपने देखा होगा। तो आपको सिरेमिक टाइल के ऊपर सेल्फ लेवलिंग करानी चाहिए, उसका खर्चा करीब 40 से 50 रुपए स्क्वायर फुट या थोड़ा सा ज़्यादा कम अपनी जगह के हिसाब से लग सकता है। ये एडिशनल कॉस्ट है। इसके ऊपर अगर आप विनाइल लगाते हैं तो विनाइल बिल्कुल स्मूथ एकदम यूनिफॉर्म आपको दिखेगी। सेल्फ लेवलिंग काफ़ी जगह पे भी, जहां पे भी आपको सरफेस बिल्कुल स्मूथ करना हो वहां पे यूज कर सकते हैं। अलग-अलग जगह पे आराम से सेल्फ लेवलिंग कर सकते हैं। सेल्फ लेवलिंग का एक अलग से वीडियो ऑलरेडी चैनल में है, तो वो आप जाके देख सकते हैं। तो टाइल वाली बात तो हो गई, टाइल में तो मैंने आपको समझा दिया भाई जो भी टाइल में, आ, कोई जॉइंट्स होंगे, कोई अंडुलेशन होगा, कोई लेवल में कोई डिफरेंस होगा तो वो विनाइल में आपको दिखेगा। अब बात करते हैं कि अगर आपके यहाँ पे सीमेंट का फ्लोर है तो सीमेंट का फ्लोर अगर यूनिफॉर्म लगा हुआ है तब तक तो कोई दिक्कत नहीं है। जो भी उसमें वेव्स वगैरह होंगे, जैसे सीमेंट का फ्लोर कोई भी अगर डालेगा तो बिल्कुल एकदम जीरो जीरो लेवल में तो डल नहीं सकता, तो उसमें जो वेव्स होंगे वो वेव्स आपको Vinyl Flooring में भी फील होंगे। और दूसरी बात, जो सीमेंट का फ्लोर है वो भी बहुत मजबूत होना चाहिए। अगर वो बार-बार आपके मिट्टी छोड़ रहा है, जैसे सीमेंट के फ्लोर में से क्या होता है ऊपर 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 का लेयर ऐसे निकलता रहता है, तो अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो वो जो एडेसिव जिससे Vinyl Flooring चिपकाई जाएगी वो Vinyl Flooring डेड हो सकती है, एड, सॉरी एडेसिव डेड हो जाएगा तो Vinyl Flooring डीलैमिनेट हो सकती है। एक और प्रॉब्लम है कि अगर आपकी सीमेंट की फ्लोर है और उसमें से मॉइस्चर आ रहा है, जैसे नीचे से जमीन के अंदर से कोई मॉइस्चर आ रहा हो और आपने ऊपर से Vinyl Flooring लगाई तो भी जो एडेसिव है वो मॉइस्चर की वजह से डेड हो जाएगा, तो आपकी Vinyl Flooring डीलैमिनेट मतलब उतर सकती है।
तो ये चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि नीचे से मॉइस्चर नहीं आ रहा हो और ऊपर से धूल वगैरह, मिट्टी वगैरह नहीं आ रही हो। अब बात करते हैं कि आपके यहाँ पे कोई स्टोन की Flooring है, मार्बल की Flooring है, ग्रेनाइट की Flooring है या कोई भी दूसरे पत्थर की Flooring है जिसमें आपने पॉलिश किया हुआ है। तो पॉलिश करने से क्या होता है, पत्थर का लेवल बिल्कुल यूनिफॉर्म हो जाता है। वैसे तो मेरा सजेशन है कि किसी भी पत्थर के ऊपर Vinyl Flooring लगाने से पहले पॉलिश करके उसको चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि उससे ज़्यादा बढ़िया कोई Flooring हो नहीं सकती। लेकिन फिर भी किसी कारण से आपको लगाना पड़ रहा है तो आप आराम से पत्थर के ऊपर Vinyl Flooring लगा सकते हैं। लेकिन कभी आपने सोचा इसको उतारने के बारे में, तो जो एडेसिव जो लगता है Vinyl Flooring को चिपकाने के लिए, उसके मार्क्स उसके ऊपर दिखेंगे। उसको साफ कराने के लिए फिर आपको पॉलिश करानी पड़ेगी। Vinyl Flooring एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है, ये फटाफट लग जाता है, हटाना चाहो तो हटा सकते हो। इस Flooring में आजकल टाइलें आती है, प्लैंक्स आते हैं और इसमें अलग-अलग थिकनेस पे टाइल्स मिल जाती है, 1.5 पॉइंट फाइव एम एम, 2 एम एम, मैक्सिमम 3 एम एम तक। तो अगर आपको बहुत ही रिच और प्यारा लुक चाहिए तो आप 3 एम एम लगा सकते हैं। बीच में अगर आप लगाते हैं तो 2 एम एम, और नॉर्मल रेसिडेंशियल यूज या कम जहां पे ट्रैफिक हो वहां पे आप 1.5 एम एम की Vinyl Flooring लगा सकते हैं टाइल्स में। और रोल फॉर्मेट में लगा रहे हैं तो 1 एम एम या 1.3 एम एम तक भी इसमें मटेरियल अवेलेबल होता है, ये लगा सकते हैं। इसकी प्राइसिंग के बारे में आप हमेशा पूछते रहते हैं, तो अगर 1 एम एम या 1.3 एम एम की Vinyl Flooring का रोल लगाते हैं अगर आप, तो ये 30-35 रुपए स्क्वायर फुट करीब आपके लग जाता है। प्लैंक, पीवीसी प्लैंक अगर लगाते हैं तो 1.5 एम एम का जो प्लैंक है वो करीब रफली आज की तारीख में 2024 फरवरी में ये करीब 60 रुपये स्क्वायर फुट के करीब आसपास में लग जाता है, इंक्लूडिंग इंस्टॉलेशन। और अगर 2 एम एम लगाते हैं तो 70-75 रुपये स्क्वायर फुट करीब में ये Vinyl Flooring लग जाती है और आपकी Vinyl Flooring तुरंत लग जाती है। और अगर आपको लगता है कि इसको हटाना तो आप इसको तुरंत हटा भी सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो छोटा सा आपको अच्छा लगा होगा, यूजफुल भी लगा होगा। अगर आपको लगे कि ये यूजफुल है तो किसी के साथ शेयर कर दीजिएगा। आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट में, इंस्टाग्राम डीएम में और मुझे मेल कर सकते हैं, तो मैं उसमें सारे सवालों के जवाब 99% कोई भी ढंग का सवाल होता है उसका मैं जवाब जरूर देता हूं। और आपको कुछ मेरे से हेल्प चाहिए हो तो अलग से आप Interior Dost एट जी मेल पे मेल कर सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें सब ठीक है। ढंग का खाना खाइए, एक्सरसाइज कीजिए, पैदल चलिए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार और दुनिया के सबसे प्यारे दो शब्द, जय हिंद।